सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Padhai Learners में। तो जैसा कि आपको मालूम है, हम लोगों ने साइंस का चैप्टर नंबर वन स्टार्ट किया था, laws of motion standard ninth का, जिसके अंदर हम लोग ने काफ़ी सारे कंसेप्ट पिछले वाले वीडियो में देख लिए थे। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो वीडियो जाके देख लो, फिर इस वीडियो को देखना ताकि आपका कंसेप्ट। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। तो आज के इस वीडियो में आपको page number five to page number seven पे जितने भी कंसेप्ट आ रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि चैप्टर बढ़े तो उसके लिए मैं पेज वाइज जा रहा हूँ। पिछले वीडियो में हम लोगों ने पेज वन से पेज फाइव तक का किया था, इस वीडियो में हम लोग पेज फाइव से पेज सेवन तक कर रहे हैं। तो चलिए, जो हमारा फर्स्ट टॉपिक आता है वो है distance time graph for uniform motion. तो ये जो है अभी आपका जो टेक्स्ट बुक में ना स्टार्टिंग के चार ग्राफ दिए, जिसमें से आपको दो ग्राफ आपको खुद से ड्रॉ करने हैं, दो ग्राफ आपको ड्रॉ करके दिए। पहला जो ग्राफ है उसमें तो आपको स्केल सब लिख के दिया है, लेकिन दूसरे ग्राफ में वो भी नहीं किया है। तो मैंने आपको ग्राफ ड्रॉ करके बताया है और कुछ बहुत क्वेश्चन भी पूछे ऑब्जर्वेशन के लिए। तो हम लोग वो करते हैं और देखते हैं किस तरह से ग्राफ के बेस पे क्वेश्चन आता है और किस तरह से ग्राफ को ड्रॉ किया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमको जो टेबल जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो किसका दिया है, एक कार है जिसने इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में डिस्टेंस कवर किया है, तो यानी कि ये uniform motion है। तो हमने जैसे कि पिछले वीडियो में देखा था what is uniform motion, जो कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करता है उसको uniform motion बोलते हैं। तो जैसे कि आप देखो इस तरह से आपको डेटा दिया है। तो अगर आप देखो तो इधर जीरो डिस्टेंस मतलब इधर टाइम आपको सेकंड में दिया है, डिस्टेंस आपको मीटर में दिया है। तो जीरो सेकेंड जीरो मीटर, फिर टेन हुआ, फिर इधर मीटर फिफ्टीन मीटर्स हो गया, इधर ट्वेंटी सेकेंड हो गया तो थर्टी मीटर हो गया। तो इस तरह से इधर कितना का गैप हो रहा है, टेन का, और सब जगह टेन इंटरवल्स, टेन सेकेंड का इंटरवल आ रहा है। इधर कितने का, फिफ्टीन मीटर्स का इंटरवल आ रहा है, यानी कि कौन सा मोशन है, uniform motion है। ठीक है, चलिए हम लोग इस डेटा के बेस पे एक ग्राफ प्लॉट करते हैं। तो हमारा जो ग्राफ होगा कुछ इस तरह से होगा। तो जैसे कि देखो जब भी हम लोग ग्राफ प्लॉट करते हैं तो इस तरह पे हम लोग ने लिखा, यानी कि वाई एक्सिस, इसको हम लोग वाई एक्सिस बोलते हैं, इसको हम लोग एक्स एक्सिस बोलते हैं। ठीक है, इसको हम लोग एक्स एक्सिस बोलते हैं। और जो ये आपका ग्राफ होगा इसमें आपको स्केल लिखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिना स्केल अगर आपने ड्रॉ किया ग्राफ तो आपके सीधे हाफ मार्क्स या तो एक मार्क्स कट कर दिए जाएंगे। इस साइड मैंने डिस्टेंस लिया है जो कि मीटर्स में, इस साइड मैंने टाइम लिया जो कि सेकंड में। तो इस तरह से मैंने ग्राफ प्लॉट किया। अभी इस ग्राफ में आप एक ऑब्जर्व एक चीज़ किए होंगे कि जो ये लाइन है ये एकदम स्ट्रेट जा रही है, जो हमारी ये जो लाइन है, जो वेलोसिटी की जो लाइन है वो एकदम सेम जा रही है। तो हम लोगों ने ये ऑब्जर्व किया। तो इसका मतलब जो distance time graph for uniform motion होता है उसका जो लाइन होता है वो एकदम स्ट्रेट रहता है। तो ये बात आपको क्लियर हो गया। तो जब भी आप ग्राफ प्लॉट करो तो अगर आपके ग्राफ में स्ट्रेट लाइन आपको नहीं ऑब्टेन हो रहा है, यानी कि आपका ग्राफ में कहीं ना कहीं मिस्टेक है, उस मिस्टेक को क्लियर कर लेना तो आपका ग्राफ सही बनेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। तो देखो, an object in a uniform motion cover equal distance in equal interval of time. जैसे कि मैंने बोला था uniform motion क्या होता है, पिछले वीडियो में भी हम लोगों ने दिखा था, इधर भी आपको एक डेफिनेशन दिखी गई है, दे के रखी गई है। Thus the graph between the distance and the time in a straight line, एकदम स्ट्रेट है और हमको इसकी मदद से ये पता चल जाएगा कि हमारा ग्राफ भी सही प्लॉट हो गया है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमको क्वेश्चन पूछा गया है इसी ग्राफ के बेस पे कि in the distance time graph above what does the slope of the straight line indicates. यानी कि जो slope of the straight line indicate क्या कर रहा है कि पहले तो एकदम स्ट्रेट लाइन है और इसने क्या किया है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर किया है, ये इंडिकेट कर रहा है इस जो लाइन का स्लोप है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। हमारा आगे एक नई टॉपिक है जो कि है हमारा distance time graph for non uniform motion. तो अभी नेक्स्ट ग्राफ दिया था आपके टेक्स्ट बुक में, इस ग्राफ को भी आपको खुद से प्लॉट करना है। तो इस पे भी आपको एक डेटा दिया गया है, इधर कितना डिस्टेंस कवर किया है बस ने इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, वो आपको डेटा दे के रखा है। तो इस तरह से डेटा कुछ दिया है सिमिलर, इधर आपको टाइम दिया सेकंड्स में, डिस्टेंस दिया मीटर में, तो ज़ीरो सेकेंड्स फिर ज़ीरो मीटर्स, जब फाइव सेकेंड्स हुआ तो सेवन मीटर्स ट्रैवल किया, जब टेन सेकेंड्स हुआ तो ट्वेल्व मीटर्स ट्रैवल किया। तो अभी जैसे आप देखो कि इधर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम तो है लेकिन इक्वल डिस्टेंस नहीं है, यानी कि आप देखो जीरो तो फाइव गया, टेन टू फिफ्टीन गया, तो इधर तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम है ही, लेकिन इधर एक कांस्टेंट वैल्यू हमको नहीं मिल रही है, यानी कि इधर इक्वल डिस्टेंस नहीं कवर हो रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, इसी को बोलते हैं नॉन uniform motion. तो तो इस तरह से आपका एक ग्राफ है नॉन uniform motion का। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने इधर स्केल को हाईलाइट करके रखा है, यानी कि स्केल लिखना इज मस्ट एवरी ग्राफ में। इस वाई एक्सिस पे मैंने डिस्टेंस को प्लॉट कर दिया है, इस एक्स एक्सिस पे मैंने टाइम को प्लॉट किया है। इसमें आपको क्या ऑब्जर्व करने को मिल रहा है कि जो लाइन है, ये जो लाइन प्लॉट हुई है वो स्ट्रेट लाइन नहीं है, वो आड़ा टेढ़ा ड्रॉ हुआ है। तो यही इस ग्राफ की पहचान है कि नॉन uniform motion की जब भी आप टाइम ग्राफ बनाओगे, distance time graph, तो वो उसका जो लाइन होगा वो स्ट्रेट नहीं होगा, वो आड़ा टेढ़ा होगा। ठीक है, तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो उससे पहले आपको एक डेफिनेशन दिया है कि the distance change non uniformly with the time thus the bus is non uniform motion, यानी कि एक बताया कि ये जो डिस्टेंस है वो नॉन यूनिफॉर्मली चेंज हो रहा है, उसके लिए जो बस के पास जो स्पीड है वो नॉन uniform motion है, यानी कि जो उसके पास मोशन है वो नॉन यूनिफॉर्म है।
अभी हम लोग देखते हैं इसके बेस पे क्या क्वेश्चन पूछा है। What difference do you see in the distance time graph for the uniform and the non uniform motion. तो सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि हमारा जो uniform motion के लिए जो distance time graph था उसका जो लाइन था वो स्ट्रेट था, जो नॉन uniform motion के लिए जो टाइम ग्राफ है, distance time graph है, उसका जो लाइन है वो स्ट्रेट नहीं है, बल्कि वो काफ़ी डायरेक्शन में चेंज हो रही है। हर एक पॉइंट पे, हर एक जब भी वो इंटरवल ऑफ टाइम हो रहा है तो हर बार वो चेंज होते जा रहा है। तो ये एक बड़ा डिफरेंस था। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे पास जाते हैं, जो कि हमारा velocity time graph for uniform velocity, यानी कि हम लोगों ने पहले देखा था distance time graph, पीछे के दो जो ग्राफ देखे थे जिसमें हमने देखा था यूनिफॉर्म के लिए और नॉन यूनिफॉर्म के लिए। अब हम लोग देखेंगे Velocity-time graph यूनि-, इसमें आपको काफ़ी सारे अंदर से आपको क्वेश्चन पूछे गए ग्राफ के अंदर से, जिसमें कुछ बहुत सम्स भी है, तो मैं आपको वो भी करके बताऊंगा जिसमें आपको वैल्यू फाइंड करने पड़ते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो इस तरह से आपको ग्राफ दिए, तो जब भी ऐसा ग्राफ दिया जाए तो आप पहले इस ग्राफ को अच्छे से देख लो कि इसका एक्स एक्सिस क्या बोल रहा है, कि एक्स एक्सिस पे बोल रहा है कि एक सेंटीमीटर वन आवर है, वाई एक्सिस पे बोल रहा है कि one centimetre equals to ten kilometre per hour. ठीक है, तो हम लोग को इतना तो बात क्लियर हो गया। तो आप जैसे कि देखना, इधर वेलोसिटी दिया है, टाइम दिया है, वेलोसिटी किलोमीटर पर आवर में दिया है, टाइम हावर्स में दिया है, यानी कि जब इसका डिस्टेंस हम लोग डिस्टेंस फाइंड करेंगे, क्योंकि डिस्टेंस इसमें पूछा गया है, लेकिन अगर इसका फॉर्मूला देखें तो डिस्प्लेसमेंट फाइंड होगा, velocity equal to displacement upon time होता है। तो अगर हम लोग देखना जाए तो ये जो पार्ट होगा, ये इस पार्ट का जो एरिया होगा ना, ये जो रेक्टेंगल बना हुआ है, ये जो रेक्टेंगल बना हुआ है टू टू फोर हाउस के लिए, तो ये जो रेक्टेंगल है इसका जो एरिया होगा ना वही डिस्टेंस होगा जो कि कवर किया है, अ, किसी भी ऑब्जेक्ट ने, जो कि अभी हमको मालूम पड़ेगा किसने कवर किया है, उतना उसने उतना कवर किया है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। तो हमको इसका एरिया बता देगा कि कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है। तो चलिए इसका क्वेश्चन देख लेते हैं कि आपको कुछ इस तरह से आपको दिया है। तो अ ट्रेन, यानी कि इधर ट्रेन की बात हुई है, तो अगर हम लोग देखें तो इसका एरिया हम लोग जैसे फाइंड करेंगे तो कितना उस ट्रेन ने सफ़र किया है, डिस्प्लेस हुआ है, वो हमको मिल जाएगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि जब भी, भी आप देखो कि ट्रेन एक स्ट्रेट लाइन में चलेगी, यानी कि उसका जो पटरी होगा वो तो स्ट्रेट लाइन में होगा, हाँ हालांकि कभी टर्न आती है, लेकिन ये एक स्ट्रेट लाइन में है, उसके लिए इधर जितना डिस्प्लेसमेंट होगा उसको हम लोग डिस्टेंस बोल सकते हैं। ओके, ठीक है, लेकिन डिस्टेंस को हम लोग डिस्प्लेसमेंट नहीं बोल सकते क्योंकि एट अ पॉइंट कहीं ना कहीं चेंज हो सकती है, लेकिन हम लोग डिस्प्लेसमेंट को डिस्टेंस कंसिडर करेंगे क्योंकि वो स्ट्रेट लाइन में ही जा रही है। ठीक है, तो अभी देखते हैं the velocity time graph for the uniform motion is. तो हमको इस तरह से क्वेश्चन पूछे दो, ये Velocity-time graph दिया है, With the help of the graph, how will you determine the distance covered by the train between 2 to 4 hours? यानी कि हमको ये जो डेटा दिया है उससे हमको डिटरमाइन करना है कि 2 टू 4 आवर्स के बीच में कितना डिस्टेंस कवर हुआ है उस ट्रेन के द्वारा। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा है, is there a relation between the distance cover by the train between 2 and 4 hours and area of the particular two, uh, particular quadrangle in the graph, what is the acceleration of the train? तो अपने को क्या पूछा है कि क्या क्या जो इधर जो हमारा रिलेशन क्या है इसके एरिया में, यानी कि जो क्वाड्रिलेटरल फॉर्म हुआ है और इसके वेलोसिटी में, और साथ ही में acceleration में पूछा है। तो देखते हैं। तो चलिए आगे हम इसके क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करते हैं। तो हमको सिंपली ऐसा ग्राफ दिया था। अभी हम लोग को इधर वेलोसिटी कितना दिया था, 60 kilometre per hour. Okay, velocity 60 kilometre per hour दिया। टाइम कितना दिया था, 2 आवर्स। अब टाइम देखो इधर से फोर माइनस टू, क्योंकि इन दोनों के बीच में कैलकुलेट करना है ना, तो इसके लिए फोर माइनस टू हो जाएगा। और ये तो आप देख सकते हो 60 किलोमीटर पर आवर पे कांस्टेंट हो गई है। तो उसके बाद हम लोग देखते हैं velocity is equal to displacement upon time. ठीक है, हमको इतना मालूम था, फॉर्मूला हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो उसके लिए हमने क्या किया, वेलोसिटी पुट कर दिया फॉर्मूला में इधर, और हावर भी पुट कर दिया फॉर्मूला में। तो हमको क्या हो गया, 60 equals to displacement upon 2। तो इधर आप यूनिट लिख सकते हो, नई यूनिट लिखोगे तो भी आपका मार्क्स मिलना ही है। और उसके बाद हमको क्या आंसर आ जाएगा, देखो जब ये 2 इधर जाएगा तो 60 इंटू टू हो जाएगा, तो 120 किलोमीटर हो जाएगा Displacement. तो जैसे कि आप देखो distance equal to 120, जैसा कि मैंने आपको बोला था जितना Displacement होगा उतना distance रहेगा, तो उसके लिए distance equal to 120 kilometre. तो फर्स्ट का हम लोगों ने आंसर दे दिया। अब हम लोग सेकंड का देखते हैं। तो सेकंड आंसर का कुछ इस तरह मैं दूंगा। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर इस तरह से कि the length of rectangle equals to 60 kilometre per hour, यानी कि जो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल है वो 60 किलोमीटर पर आवर है। जैसे कि आप देखो इधर से इधर तक का लेंथ कितना है, 60 किलोमीटर पर आवर दिया है। अब उसके बाद ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगल दिया है 2 आवर्स, यानी कि इन दोनों के बीच का हम लोगों ने डिफरेंस फाइंड किया तो ब्रेथ मिल गया। अब एरिया हमको मालूम है रेक्टेंगल का क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो हम लोग सीधा हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो 60 इंटू टू। मैंने इधर आपको इस तरह से यूनिट भी लिख के दिखाया है, आप पीछे में भी लिख सकते हो। तो जैसे कि आप देखो तो ये हार हार कैंसिल हो जाएगा, पीछे वाले भी सम्स में हार हार कैंसिल होके किलोमीटर यूनिट हो जाता है। तो इस तरह से जो एरिया आएगा 120 किलोमीटर आएगा। तो इसमें रिलेशन क्या फाइंड किया हम लोगों ने कि मैंने जैसे आपको बोला था कि जो distance कवर होगा वो इसका एरिया होगा, तो वही रिलेशन है। अब acceleration फाइंड करना है, तो acceleration क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी के बीच में डिफरेंस और अपॉन टाइम। इसको आज हम लोग करेंगे तो हमको acceleration मिल जाएगा। तो मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप दो, तो कमेंट बॉक्स में आप आंसर देना। हाँ ज़रूर Time Stamp लगा देना ताकि मैं देखूँ आपने कौन सा आंसर दिया है, क्योंकि मैं बीच में बहुत क्वेश्चंस पूछ सकता हूँ।
ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर होते रहे। तो आप ज़रूर देना है आंसर, जिसका आंसर करेक्ट होगा और जो पहला आंसर देगा मैं ज़रूर उसको पिन कर दूंगा और उसको हार्ट भी दूंगा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के तरफ जाते हैं, velocity time graph for uniform acceleration, यानी कि acceleration की बात हो रही है, ना कि वेलोसिटी की। ओके, तो जैसे कि आप देखो कि इधर आपको कुछ इस तरह का ग्राफ दे के रखा है। The change in the velocity of the car in a specific time interval are given in the following table. तो यानी कि आपको ये वेलोसिटी दी गई है, ये टाइम दी गई है वेलोसिटी मीटर पर सेकेंड में, टाइम सेकेंड्स में। तो इधर आपको क्या दिया है, यूनिफॉर्म दिया है, क्योंकि देखो आप इधर फाइव, इधर फाइव का डिफरेंस, फाइव का डिफरेंस, फाइव का डिफरेंस, इधर आपको एट का डिफरेंस, एट का डिफरेंस, एट का डिफरेंस। तो हमको इधर से तो ये क्लियर हो गया कि ये जो हमारा ग्राफ है ये uniform acceleration के लिए। और अभी इसके बेस पे देखते हैं क्या क्वेश्चन पूछा है। अब उससे पहले हम लोग ग्राफ को भी ऑब्जर्व करते हैं। तो X axis 1 centimetre 5 second and Y axis पे 1 सेंटीमीटर 8 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से दिया, ये आपको एक स्ट्रेट लाइन ही मिलेगी यूनिफॉर्म में। और इस तरह से ये एक ट्रा-, ये एक रेक्टेंगल है, क्यों? क्योंकि आप जैसे कि देखते हो ये साइड्स इक्वल नहीं है तो इसको हम लोग स्क्वायर डिक्लेयर नहीं कर सकते, तो रेक्टेंगल है। और इधर एक ट्रायंगल है। तो इसी टर्म को हम लोग आगे देखने वाले हैं। ये पूरे ए डी सी बी को आगे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो उसमें देखते हैं। तो हमारे इस तरह से क्वेश्चन पूछा है कि the velocity changes by equal amount in equal interval of time. Equal amount change हुआ है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। Does this uniform acceleration in is accelerate motion, how much does its velocity changes every 5 minute. Every 5 minute पे इसका वेलोसिटी कितने से चेंज हो रहा है ये हमको फाइंड आउट करना है। तो जैसे कि आप देखो एवरी 5 मिनट पे वेलोसिटी कितने से चेंज हो रहा है, 8 मीटर पर सेकेंड से। तो answer is 8 metre पर सेकेंड से वेलोसिटी चेंज हो रहा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं for all uniform accelerate motion the velocity time graph straight line. मैंने जैसे आपको बोला था सेम हमारा यूनिफॉर्म, अ, हम लोगों ने Distance time graph में भी देखा था कि स्ट्रेट लाइन आ रहा था, तो सेम इसमें भी है कि Velocity-time graph में भी है uniform acceleration के लिए कि स्ट्रेट लाइन ही मिलने वाला है। जहाँ भी यूनिफॉर्म वर्ड आया तो आपका ग्राफ स्ट्रेट ही रहने वाला है। अब उसके बाद थर्ड वन देखते हैं, for non uniform acceleration motion the velocity time graph may be have any space depending on how the acceleration change with the time. यानी कि जो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटर होगा उसके लिए कभी भी ग्राफ स्ट्रेट लाइन तो बनी नहीं सकती, उसका जो लाइन होगा वो चेंज होते रहेगा, तो कोई शेप बनाएगा। तो आप समझ गए होंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम लोग ने फिर ग्राफ लिया क्योंकि अभी अपने को कुछ बहुत सम्स रिलेटेड जैसे क्वेश्चन पूछे गए, तो देखते हैं। तो पहले इधर आपको कुछ एक्सप्लेनेशन दिया है। From the graph in the figure 1.8, ये फिगर 1.8 था आपका टेक्स्ट बुक में, we can determine the distance cover by the car between the 10th and the twenty second, यानी कि इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस कवर हुआ है By the car as we did in the case of the train. Train में हम लोगों ने देखा था जो हमने टी वन टी टू लिया था तो वन ट्वेंटी किलोमीटर आया था, तो वही वाला सेम एग्जांपल इधर कार में है, बट इधर कुछ और हम लोग का कंसेप्ट है, देखते हैं। The difference in that of the velocity the car is not constant. इधर सिक्सटीन है तो इधर आप देखो प्रॉपर ट्वेंटी फोर पे नहीं है, ये प्रॉपर थर्टी टू पे नहीं है, ये प्रॉपर फोर्टी पे नहीं है, यानी कि चेंज हो रहा है लेकिन एक कॉन्टीन्यूस कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट नहीं है लेकिन चेंज ज़रूर हो रहा है कंटिन्यूसली। तो इसमें ये डिफरेंस है ट्रेन वाले में और कार वाले में। तो in such a case we have to use the average velocity of the car in the time travel and to determine the distance. यानी कि ऐसे Velocity-time graph में आपको क्या करना है कि जो ये आपको जो जो वेलोसिटी है उसको एवरेज लेना है, आप परफेक्ट वेलोसिटी नहीं ले सकते, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं आगे क्या है। तो आगे जैसे कि देखो अभी हम लोग को फाइंड करना है कि इसका हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका जो हमारा डिस्टेंस होगा वो क्या आने वाला है। तो उसके लिए देखो एवरेज वेलोसिटी हम लोग ने निकाला है पहला, तो एवरेज वेलोसिटी कितना हो जाएगा sixteen plus thirty two upon two. तो इस तरह से एवरेज निकालते हैं। जब ये दो टर्म का एवरेज निकालते हैं तो दो टर्म लिखते हैं अपॉन टू करते हैं, थ्री टर्म का निकालते हैं तो अपॉन थ्री करते हैं, इस तरह से। सिक्सटीन प्लस टू, क्योंकि ये पूरा है ट्वेंटी सेकेंड के लिए, देखो ये पूरा है, इतना हम लोग को डिटरमाइन करना है। तो सिक्सटीन प्लस थर्टी टू, तो इस तरह से हमारा जो नेक्स्ट आएगा फोर्टी एट अपॉन टू हो जाएगा। इसको जब डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फोर मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। तो हम लोग ट्वेंटी फोर मीटर पर सेकेंड इस कार का एवरेज वेलोसिटी कंसीडर करेंगे। तो टाइम हमारा कितना हो जाएगा, टेन सेकंड होगा। जैसे कि आप देखो twenty minus ten, ten second हो जाएगा टाइम। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, डिस्टेंस कवर क्या होता है, वेलोसिटी इंटू टाइम। जैसे कि velocity is equal to displacement upon time होगा, तो सिंपली स्ट्रेट लाइन में होगा, तो हम लोग डिस्टेंस भी कवर कर कंसिडर कर सकते हैं। तो distance equal to velocity into time होगा। तो अगर हम लोग करेंगे तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, कवर ट्वेंटी फोर इंटू टेन हो जाएगा, क्योंकि वेलोसिटी हमारा कितना था ट्वेंटी फोर था और टाइम कितना हो जाएगा टेन सेकेंड होगा। तो इधर सेकेंड सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, तो जो डिस्टेंस कवर हो जाएगा वो कितना होगा, वो टू फोर्टी मीटर्स हो जाएगा। ओके, तो इधर से हम लोग को डिस्टेंस कवर मिल गया। अभी हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कि अभी हम लोग सेम को फाइंड कर सकते हैं by the help of area. जैसे हम लोग ने ट्रेन में देखा था कि हम लोग ने डायरेक्ट वेलोसिटी का अप्लाई करके हम लोग ने डिस्टेंस फाइंड किया था। अब इधर भी हम लोग डिस्टेंस फाइंड करेंगे हम लोग ने एरिया की मदद से, क्योंकि उसमें भी हम लोग ने एरिया की मदद से फाइंड किया था। तो area of quadrilateral A B C D, S A B C D कितना हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, क्योंकि रेक्टेंगल है जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। तो इसका कितना है लेंथ टेन सेकेंड इंटू ब्रेथ कितना है सिक्सटीन, क्योंकि देखो हम लोग इसकी बात कर रहे हैं इसकी। ओके, ए बी, इधर आपको बी नहीं आना चाहिए था, इधर आपको बी नहीं आना चाहिए था, ए ई सी डी ऐसा रहता तो इधर ऐसा ही रहना चाहिए था ए ई सी डी, ताकि हम लोग इसका फाइंड करेंगे, पहले इसका फाइंड करेंगे फिर इसका फाइंड करेंगे। तो आप इधर एक मिस्टेक है तो आप इसको करेक्ट कर लेना। उसके बाद आप जैसे कि देख सकते हो दो क्वाड्रिलेटरल ए ई सी डी का जो हमारा एरिया आ जाएगा वो 160 मीटर्स आ जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग फाइंड करेंगे इसका ए ई बी। हम लोग सिंपली इधर अब वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो बेस इक्वल टू 10, जैसे कि आप देखो इधर 10 है तो इधर भी 10 ही आने वाला है, सेम है। और हाइट हमारा 16 है, ठीक है। देखो 32 माइनस 16 16, तो उसके लिए हमारा जो एरिया कितना हो जाएगा, उसके लिए टेन, टेन इंटू सिक्सटीन करेंगे तो 160 आ जाएगा, और फिर हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो 80 मीटर्स आएगा। तो इसका कितना हो जाएगा 80 मीटर्स, इसका कितना हो जाएगा 160 मीटर्स। तो अब ये पूरा का फाइंड करेंगे ए बी सी डी, यानी कि इस रेक्टेंगल का हम लोग एरिया जब पूरा फाइंड करेंगे तो ये दो का प्लस कर देंगे, तो A E B plus A B C D, यानी कि इधर ए बी सी डी नहीं आना चाहिए था, ए ई सी डी आएगा। तो आप इसका ध्यान रख लो कि ए ई सी डी आना चाहिए इधर, इक्वल टू डिस्टेंस कवर, यानी कि टोटल डिस्टेंस कवर इतना हो जाएगा जब ये हम इन दोनों का एरिया हम लोग ऐड कर देंगे तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, वो 240 मीटर्स हो जाएगा। तो जब 240 मीटर्स सेम रिलेशन हमको इधर भी मिल रहा है कि इधर का जितना डिस्टेंस कितना होगा ये जो एरिया कवर हुआ, तो यही हमको पता चल गया है ग्राफ्स की मदद से। कुछ बहुत बेसिक्स थे ग्राफ में, मैंने आपको सभी चीज़ें बता दी है। तो ग्राफ तो हो गया, तो आज के लिए बस इतना ही। आज मैंने सिर्फ ग्राफ ही लिया, क्यों? क्योंकि ग्राफ टर्म थोड़ा बड़ा कंसेप्ट था, उसमें आपको सभी चीज़ें अच्छे तरह से एक्सप्लेन करनी थी। सो मैं इसके लिए सॉरी बोलता हूँ कि मैंने इधर एक थोड़ी सी मिस्टेक कर दी, तो उसके लिए सॉरी। सो आई होप आपको आज का वीडियो समझ आया होगा। आप पिछले वाला वीडियो देखना, इस वीडियो को देखना, तो आपके जो पेज 7 तक के सारे कंसेप्ट होंगे क्लियर हो जाएंगे। मैं बहुत ही मेहनत करके ये वीडियोस बना रहा हूँ आपके लिए, तो आई होप आपके लिए हेल्पफुल हो। तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि आपके दोस्तों को भी हेल्प हो जाए। तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करने देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देना नए हो तो। तो देखने के लिए धन्यवाद।